मित्रों सवने वंदन गुजराती कविता परिचे श्रणिंग मा आप सवनु पुन एक वार भाव पुर्ण स्वागत्चे आजे आपने कविष्री मणिशंकर रत्न जी भड इटलेके कांथनी कवितानों परिचे प्राप्त करीशु सव प्रथम आपने कविश्री मनिशंकर रत्नजी भट्नो टूंक मा परिजे प्राप्त करिये। प्रश्णोरा नागर ग्न्याती नो कुट विध्या प्रेमी अर में धर्म परायन हातो। प्रारंब मा थोड़ोक अभ्यास मांगरोड मा अने पची थी मोर्भी मा तेवो एकर्यो हातो। इस विशन अडार्सो चोरिया श्री मा मेट्रीक नी परिक्षा राजकोट नी शाडा म थी पास करी हाती अने वद्धू उच अभ्यास पर थे मुंबई नी एल्फिंस्टन कॉलेज मा तेवो जोडाया हाता। अभी ये मा तेवो ए लॉजिक अने मौरल फिलोसोफ इविशयो राख्या हाता। अभ्यास पूरो करया पच्छी तेवो ए सूरत, भावनगर अने पे युवान कांत ना वानसमा मौद्धिक्रस विशिश चागरु थे हो हतो। परिणा में तेवो प्रेम, धर्म, इश्वर वगेरे कहन गंभीर प्रश्णों ने समझवा मथामन करवा लागया हाता। ख्रिस्ती दार्शनिक ना विचारों नो मुख्य फाडो छे। स्विडन्बोर्ग ना धर्म तत्पग्न्यान विश्यक ग्रंथो कांते तेमना वडोद्रा दिमास तर्म्यान वाचा हाता। तैनी उंडी असर तेमना चित्तों पर पड़ी हती। गुजराती, संस्कृत अरे अंग्रेजीना शिष्ट साहित्यनो परिशिलन अने धर्म मन्थन कांतनी कविताना विधायक परिबढ़ो छे। मित्रो उंडा मनुमन्थन पछी कांते इस्विशन अडार्शु सत्तानों मा खृस्ती धर्म अंगी कार कर्यों हतो। आथी सगास नेहियो तेमन मित्रों नो विरोध अने वियोग तेमने सहन करवानों आवयो। कांत सर्खा अती संबेदन शिल्रदैना मान्वी माटे ए असहिय बन्यू। तेथी तेवो प्रायश्चित माटे दयार थाया। तेवो ये हिंदू धर्म पुनाधारण करो परंतु तेमने आंतरिक प्रतिती साचा अर्थमा छेक सुधी खृस्ती धर्म तरफ नीज रही हती। प्रथम पत्नी नर्बदा अने वत्सल पुत्रीना मृत्यूना आघात तेवो जिर्वी शक्या नहता। अने तेथी तेमना जिवनमा शुन्यता अने एकलता पत्राय गई हती। इस विशन ओग्णी सो त्रेविसमा तेवो काश्मीर ना प्रबासे गया हता। त्यां थी पाचा फर्ता रावल पिंडी थी लाहो रावती ट्रेण मा तेमनो अचानक अवसान थेवो हत। कांत क्षर देह अवसान पामया तेज दिवसे कवी तरीके तेमनो अक्षर कारिय पुर्वालाप ग्रन्थरूपे प्रगट थेवो हत। मित्रो कांतनी कवीता पुर्वालाप संग्रसंदर बे आपणे जोईए। पुर्वालाप कवीनो एक मात्र काव्य संग्रा चे। पुर्वालाप मा किटलाक उच्च कोटीना उर्मी काव्यो जोवा मड़े चे। ए उर्मी काव्यों मां कवीना आंतर जीवनना धबकार जिलाया जे मारी किस्ती अंतिम प्रार्थना वगेरे काव्यों मां कवीनी ख्रिस्ती धर्मभावना अने प्रभुश्रद्धानु निरूपन थे उचे साम्प्रंत रसमय रुतु रतीने प्रार्थना मनोहर मुर्ती मत्त मयूर आपनी रात जिवाकाव्यों मा स्नेभाव प्रगट थाये छे सागर ने शशी मा प्रक्रुती दर्षननी उर्मी कांतनी कवी तरीकेनी समर्थ प्रतिबा प्रगट करे छे उपहार राजहौसने संबोधन, महमानोंने संबोधन, कलापीने संबोधन वगेरे काव्यों मा कांतनो मैत्री भाव प्रगट थायो छे कांतना कवी मानस विश्यवात करियतो सत्य स्नेह अने संदर्यनी अभिपसा कांतना कवी मानस नू मुख्य गटक छे कांतनी कविता माथी अत्यंत स्नेहाळ, कोमळ अने रुजु स्वभावना कडाकारनी आंतरवेदना वेक्त थाई छे तमारी पासे तो कुसुम सर्खो कांत गण जो एम तेवो स्नेहियोनी विनंती करे छे जगत्मा रहेली विशंता परत्वे तेमना अंतरमा सतत मंथन चाल्या करे छे तेवोनी स्नेह नी अविप्सा सतत चालू रहिने अत्रूप्ति नो अनुभव करावे छे प्रणैनी त्रूप्ती ठती नथी, प्रणैनी अबिलाश जती नथी एम तेवो आर्प स्वरे कहे छे प्रेम पात्र जिवन सक्खी ने उद्देशी ने तेवो सुन्दर उदगारों काडे छे वस्यो हैये तारे रहो ए आधारे प्रिये तेमा मारे प्रणे दुनिया थी नव थयो नवा संबंधोनो समय रसभीनो पन गयो नहीं तदपी उदवेग मुझने नयन निर्खे मात्र तुझने हरे दृष्टी वाली सदाय मृदू तारीज रुझने पत्नी नर्पदाना उसाननो घा कवी ददैमा विधूर कुरंग अने विप्रयोग जिवा करून रसिक काव्योस पुरावे छे गत प्रियाने उद्देशिने कवी करून स्वरे घाय छे नहीं स्वजन ते सखी स्वजन एकली तु हती सहस्त रशत शल्यमा रदैनी पतारी थती चक्रवाक मिथुन मा कवी ने प्रकृती सामे फरियात छे सुरुष्टिना क्रम नियम नडे छे एनी सामे प्रेमी युगलनो प्रतिकार छे चक्रवाक हने चक्रवाकी बन्नेनी विवश्टाने नुरूपन करता कवी कहे छे प्रणैनी पं त्रुप्ती थती नथी प्रणैनी अभिलाश जती नथी समयनू लवभान रहे नहीं अवधी अंकूष स्नेह सहे नहीं आ परिस्थितिमा चक्रवाकी कहे छे सामे चक्रवाकी लाचारी बतावे छे कहे छे लाबा छेजा दिनप्रिय सकी रात्रिये दिर्ग तेवी आ अईश्वरिये प्रणै सुखनी हाय आशाज केवी अन्ते चक्रवाक चक्रवाकी आ सुरुष्टी दियम्ती बचीशके तेम नथी एवी प्रतीती बन्नेने थाये छे आम अई प्रक्रुती दंपत्ती जीवनमा परिवर्तक निर्णायक परिबढ बनी रहे छे वसंत विजये सौंदर्यनों केवो उतकट अने जीवन परिवर्तन कारी प्रभाव पड़े छे एनों उत्तम उदाहरन आ खंड काव्यमा छे पांडु राजा वनमा आश्रम जीवनमू तप करे छे माद्रीने कुंती पन साथे रही ब्रह्मचरिय पाड़े छे पांडुने अभिशाप एवो छे के काम एलेके संभोग एने माटे मृत्युनू कारण मुन छे पन वसंत्रुतुना सुन्दर मादक वातावरण नो प्रभाव पांडुना चित्त पर पड़े छे कवी कहे छे सुरुष्टी साउंदर्यने जोता कई रोमान्च थयु हतु गणा दिवस्नू पेलु योगान दत्व गयु हतु पन पांडुना योगी मानसमा पाचो पेलो योगाश्रम दर्म जागी उठे छे ते कहे छे शाने थव पतित आश्रम दर्म नाथी सुन्दर्यशू जकतशू तप एज साथी पन पाचो माद्रीना लावण ने तेने प्रभावित करयो प्रसंग बदलाता ए सिद्धान्त विसरी गयो मटी तापस एपाचो भरता स्वामी खरे थो ने पचीतो विहरता उभय चित वसंतना सामराज्य हे ठड़ावी जाए छे क्यों सुन्दर्वर्णन कवी करे छे धीमे धीमे छटा थी कुसुम रजलै डोलतो वायु वाय चोपासे वल्लियो थी परिमल प्रसरे नेत्रने तुरुप्ति थाय बैसीने कौन जाने कहीं परभृति का कान स्वर्गी गाय गाडी नाखे रसिकरदयने रुत्ति थी दा बचाय परिणाम शुआवे छे गैली बनी बदी स्रुष्टी रसमा हाल नाय चे हाई एक ज पांडुना है यामा कहीं कथाये छे पांडु दिरे दिरे मदोन मत्त थेई चुक्यो अने माद्री पासे जई तैने भुजामा ले चे पन माद्री तैने वारे छे तै कहे छे डरू छू भैपाम मुछू जोईने आज आपने अरे केम बिसारो छो रुषीना उग्रशापने माद्री करगरे छे पन पांडु मानतो नथी पांडु बोली उठे छे जानू बधू पन दिसे स्थिती आ नविन मारू नथी बड बन्यो जड बहार मिन देवी विचार करवा सगडा तजीदे रे हाय स्पर्ष सुक प्राण सकी हजीदे छेवटे वसंतनो विजय थाये छे जम्पलावी पडि माद्री नरेंद्र बुजनी मही आम तपोबंग ब्रदबंग थाये छे पांडू शापनो भोग बने छे वसंतना संदर्यनो प्रबाव एवो छे के पांडू मौत ने पन गणकार तो नथी औने काम उपभोग ने वश्थाये छे आम पांडू ना तपनू पतन थाये छे कवी दर्शावे छे के वसंत अने मदन वृत्त्युती पंड वदू सवड छे जे मानव नियती छे देवियानी खंड काम्वे मा कवीनू संदर्य दर्शन विश्ष्ट रित्याले खाये उचे देवियानी ना क्या छो कच सके क्या छो एवा नुतन स्वर्थी काव्वे आरम भाये छे काव्वे ना अन्ते सवंदर्य स्नेह मा परिणा में छे तवी कहे छे विशिद्ध सनेह नू जोडू विश्व सवंदर्यमा वहे विलासी वीधुने तारा नपथी निर्खी रहे आम सनेह अने सउंदर्यनों परस्पर अविनाभावी योग विशुद्ध दंपत्ती सनेह रूपे वहे छे अने ये विश्व सउंदर्यना अंगरूप बनी रहे छे एम ने चंद्र तारा जिवा प्रकृतिना सुंदर तत्व आनंद थी निर्खी रहे छे सागर ने शशी प्रकृति सउंदर्यना प्रभूता भर्या निरामै सउंदर्यनों काव्य छे आम तो आ काव्य शरत पुनमनों चित्र छे पण हैं सउंदर्यमा थी जे अलवकिक शान्ती ने हर्ष लाते छे ते विशिष्ट रिते काव्य विशय बनी रहे छे आज महराज जलपर उदय जोईने चंद्रनों रदय मा हर्ष जामे स्नेहगन कुसुमवन विमल परिमल गहन निजगगन माही उतकर्ष पामे पिता कालना सर्वसंता प्रशामे वसंत्विजय काव्यमा निरूपायल प्रकृती थी आ काव्यमा जुदीज प्रकृती निरूपन पामेली अनुभवाय छे मित्रो, आम गुजर्याती काविसाहित्तने कांतनु चीर यश अपावे तेउवर पण एक खंड काव्यो छे। कांते आठ खंड काव्यो आपया छे। वसंत विजय, अति ज्ञान, चक्रवाक मिथून, अने अपूर्ण रहेलू देवियानी तेवना जानीता महत्वना खंड काव्यो छे। कांतना खंड काव्यो मां जिवननु कोई सुक्ष्म रहस्य निरुपन पाम्तु जोवा मडे छे। खंड काव्यो ना कैंद्र मारहिल पात्रनु आंतरमंथन अने संगर्ष कवीने हाथे उशडता पूर्वक मावजत पामे छे। प्रसंगोचित परिस्थिती के प्रकृतिना सुरेख वर्णनो प्रांत संबाधनी जिवनत ताने प्रगट करता शब्डोनी कवीना हाथे थैली उचित पसंद की भावने अनुरूप छंडोनू वैविद्य अने सहज रीते काव्यना अंगरूप बनी रहता अलंकारो वगे सेरे वडे काव्यने कला गाटा पमा कांत कवी तरीके सफ़ड निवडेचे। कांतना खंड काव्यो मानव जिवन अने प्रणई जिवन नी विशम ताने आलेखेचे। पात्रगत मनुमन्थन कवीनी जिवन दृष्टेनू सुचक बनी रहेचे। मानवी अने नियती वच् गर्ष एमना तमाम खंड का व्योमा एक अथवा बिजा प्रकारे निरूपायलों जोई शकाये छे। मित्रों अर्वाचिन गुजराती कवीता परिचे श्रणी मा आजे आपने आरिते कवीश्री मनिशंकर रत्नजी भट विलेके कांतनी कवीतानों परिचे प्राप्त करू आपरिचे श्रणी मा जोड़ा वदल सव मित्रों अभार सवने वंदन फरी मडिशू एक अन्य कवीनी कवीता साथे त्या सुधी आप जो